हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी पार्लर जाके Hair spa करवाने की सोच रहे हैं? तो जाने से पहले मेरी इस वीडियो को ज़रूर देख लेना। हो सकता है घर पर ही आपको Hair spa जैसा ट्रीटमेंट मिल जाए। आप मेरे बालों को देख सकते हैं कितने मैनेजेबल लग रहे हैं और शाइनी लग रहे हैं। हमें इसके लिए घर पे ही सारे इंग्रेडिएंट मिल जाएंगे। तो हमें इसके लिए सबसे पहले चाहिए कर्ड। कर्ड आपने जितनी आप अपने बालों के लिए यूज़ करते हैं उससे थोड़ी सी कम लेना, क्योंकि इसमें हमने एक और इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट मिलाना है। और अब मैं इसमें डालूँगी हिबिस्कस पाउडर। हिबिस्कस में कैरेटिन होता है जो हमारे बालों में प्रोटीन की कमी को दूर करता है। बीच बीच में से बाल ब्रेकेज हो जाते हैं तो ये इससे बिल्कुल स्मूथ हो जाएंगे आपके बाल। और दूसरा इंग्रेडिएंट है शिकाकाई पाउडर। ये भी एक चम्मच आपने इसमें ज़रूर डालना है। आप हिबिस्कस और शिकाकाई ज़रूर डालें, नहीं तो अगर हिबिस्कस आप नहीं डाल रहे हैं तो शिकाकाई डालना तो बिल्कुल भी मत भूलें। शिकाकाई से हमारे बाल कंडीशनर होते हैं, हेयर फॉल दूर होता है और भी कई प्रॉब्लम सॉल्व होती हैं। और इसके साथ अब मैं इसमें डाल रही हूँ aloe vera gel. Aloe vera gel से हमारे बाल मॉइस्चराइज होते हैं, बालों में जो ड्राइनेस आ जाती है वो दूर होती है। ये जो Hair spa cream है आप हफ्ते में एक बार ज़रूर यूज़ कीजिए। आप पार्लर जाते हो, आप वहाँ पर एक से डेढ़ घंटा लगाते हो, तो आप घर पर इस स्पा क्रीम को अगर हफ्ते में एक बार यूज़ करेंगे तो आप खुद रिज़ल्ट देखेंगे। अब ये मैं ले रही हूँ बॉइल्ड राइस, इनमें नमक नहीं होना चाहिए, आप ध्यान रखिएगा। अब इन सबको आपने एक मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड कर लेना है, मिक्स कर लेना अच्छे से, क्रीमी टेक्सचर तैयार करना है हमने इसका। और इसमें हम एक इंग्रेडिएंट और डालेंगे, वो है Hair oil. ये Hair oil जो मैं इसमें डाल रही हूँ मैंने घर पे ही बनाया है, इसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लेना। अगर आप इस हेयर, Hair oil को नहीं बना पाए हो अब तक, और तो आप इसकी जगह पर कोई भी ऑयल डाल सकते हैं, जैसे कोकोनट ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल, और या फिर अब आपके पास बादाम का तेल है तो आप वो भी डाल सकते हो। अब इनको अच्छी तरह से हमने मिक्स करके क्रीमी टेक्सचर तैयार कर लेना है। ये देख सकते हैं आप, इसका जो टेक्सचर है वो ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए। ये देखिए इसका, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए, क्योंकि ये बालों में जब हम अप्लाई करेंगे तो इजीली अप्लाई हो जाएगा, बाल टूटेंगे नहीं। आपने अपने क्लीन बालों में इसे अप्लाई करना है।
अगर आपको ये ताम झाम लगता है ना तो आप ये क्रीम रात को भी बना के रख सकते हैं और सुबह अपने बालों में अप्लाई कर लीजिए। आपको अपने बालों में स्टेप बाय स्टेप एंड तक पूरा अच्छी तरह से इस क्रीम को अप्लाई करना है। और इसके बाद आप शावर कैप ज़रूर लगा लीजिए, क्योंकि शावर कैप लगाने से जो भी हम डीआईवाई करते हैं उसका रिज़ल्ट हमें बहुत अच्छा मिलता है। इस क्रीम को आप अपने बालों में पंद्रह मिनट तो ज़रूर लगा के रखिए। अगर आपके पास थोड़ा टाइम ज़्यादा है तो आप इसे एक घंटा भी लगा के रख सकते हैं और इसके बाद आप अपने बालों को शैम्पू वॉश कर लेना। और जब आप शैम्पू वॉश कर लेंगे तो आप खुद देखेंगे आपके बालों में रिज़ल्ट। आप देख सकते हैं मेरे बालों में कितनी शाइनिंग आ गई है, कितने स्मूथ लग रहे हैं। तो आप भी जल्दी से इस क्रीम को बनाइए और यूज़ कीजिए और जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। और बेल आइकन को तो प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Okay, bye bye.